हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? हमारी आज की कहानी का नाम है खर्च। रश्मि, मैं सोच रहा था कि इस बार माँ के जन्मदिन पर कोई अच्छा सा तोहफा दूँ, क्यों ना माँ के लिए एक सोने की चेन ले आएँ। रूपेश ने अपने मन की बात अपनी पत्नी से कही। पति की बात पर रश्मि का दिमाग ठनक गया। अरे माँ को क्या ज़रूरत है अब सोने की चेन की, वैसे भी कौन सा वो कहीं आती जाती हैं। रश्मि, तो क्या हो गया, अब उनका बेटा इतना कमाने लगा है तो उनका भी तो हक बनता है ना। फिर घर की चीज़ घर में ही तो रहेगी, बस माँ को खुशी होगी। रूपेश बोला, हाँ हाँ कमाते हो तो सब कुछ उन पर ही लुटा दो, कभी मेरे बारे में भी सोचा है? कितने दिनों से मन था कि एक रानी हार खरीदूंगी, लेकिन बीवी के बारे में कुछ नहीं सोचते। तुम माँ को सोने की चेन दो और माँ ने कहीं वो तुम्हारी बहन को पकड़ा दी तो मैं भी कह देती हूँ माँ की चेन तभी आएगी जब पहले मेरा रानी हार आएगा। रश्मि अपनी बात पर अड़ गई। काफ़ी देर तक उनके बीच बहस हुई। बात रश्मि की सास के कानों में पड़ी तो घर की शांति के लिए उन्होंने खुद अपने बेटे रूपेश को मना कर दिया कि मुझे चेन नहीं चाहिए। रूपेश का मन भी खिन्न हो गया था। उसकी माँ ने उसे बहुत अभाव में पाला पोसा था। अपनी हर इच्छा को बेटे की ज़रूरत और पढ़ाई लिखाई पर कुर्बान करके उसे इस लायक बनाया था कि आज वो एक अच्छी पोस्ट पर काम कर रहा था और अच्छा खासा कमा रहा था। लेकिन शादी के बाद रश्मि अपने पति की कमाई पर अपना ही एकाधिकार मानती थी। रूपेश अपनी माँ और बहन के लिए कुछ करना चाहता तो रश्मि को बिल्कुल बर्दाश्त नहीं होता था। रश्मि एक मध्यम वर्गीय परिवार से थी। उसका भाई भी नौकरी करता था। उसने अपनी पसंद की एक लड़की सोनी से शादी की इच्छा जाहिर की तो उसकी माँ रेनू जी ने खुशी खुशी सहमत दे दी। लेकिन रश्मि इस बात से हमेशा चिढ़ी रहती थी कि उसे किसी ने पूछा भी नहीं। लेकिन अब क्या कर सकती थी, वो अपनी भाभी से हमेशा खिंची खिंची रहती थी। सोनी अपना बुटीक चलाती थी। सुबह का काम निपटाकर वो बुटीक चली जाती, फिर शाम को जल्दी घर आ जाती थी। रश्मि को अपनी माँ रेनू जी का घर के कामों में भाभी का सहयोग करना भी हजम नहीं होता था। जब रश्मि के भाई भाभी की पहली सालगिरह आई तो उन्होंने एक छोटी सी पार्टी रखी। रश्मि भी फंक्शन में आई थी। अपनी माँ को देखकर बोल पड़ी, वाह माँ, बहुत सुंदर साड़ी है ये तो, कहाँ से ली? अरे मैं कहाँ ऐसी साड़ियाँ खरीदती हूँ, ये तो तेरी भाभी ने ज़बरदस्ती दिला दी। कहने लगी, मेरी सासू माँ भी पार्टी में किसी से कम नहीं लगनी चाहिए। बहुत जिद्दी है तेरी भाभी। रेनू जी मुस्कुराते हुए अपनी बेटी रश्मि से बोली। ये कहते हुए उनकी आवाज़ में अपनी बहू के लिए प्यार और गर्व दोनों झलक रहा था। हाँ तो माँ, इसमें कौन सी बड़ी बात हो गई, भाभी तो काम करती हैं, कमाती हैं, तो एक साड़ी दिलाने में उन्हें क्या फ़र्क पड़ता है। रश्मि मुंह बिचकाते हुए बोली, ये बात नहीं है बेटा, किसी के लिए कुछ करने के लिए मन भी होना चाहिए, नहीं तो पैसे होते हुए भी किसी किसी के हाथ से कुछ नहीं छूटता। मैं गलत बोल रही हूँ क्या? माँ के इस सवाल पर रश्मि थोड़ा हिचकिचा गई। रहने दो माँ, आपको तो बस अपनी बहू अच्छी लगती है, कमा कर लाती है, उसके बदले आप भी तो उसकी चाकरी करती रहती हैं, सुबह से शाम तक घर के कामों में लगी रहती हैं।
बहू आने के बाद भी आपके नसीब में आराम नहीं है बेटा। तुम तो ऐसे बोल रही हो जैसे जो बहुएं बाहर काम नहीं करती वो सारी अपने सास ससुर की बहुत सेवा करती हैं। आज अपनी माँ की बातों से रश्मि असहज हो रही थी। माँ, आज तुम मुझे ये सब क्यों सुना रही हो? बेटा जमाई बाबू ने मुझे तुम्हारे सलूक के बारे में सब कुछ बता दिया है। अरे जिस माँ ने बेटे को पाल पोस कर इस लायक बनाया है कि वो उनकी और अपने परिवार की सारी ज़रूरतें और इच्छाएं पूरी कर सकता है, फिर भी तुम उस बेटे से अपनी माँ को एक खुशी देने से रोक लेती हो। तुम कह रही थी ना कि भाभी कमाती हैं तो उन्हें क्या फ़र्क पड़ता है। अरे खुद के कमाए पैसे तो और भी ज़्यादा प्यारे लगते हैं। तेरी भाभी चाहे तो अपनी सारी कमाई जमा कर सकती है या खुद पर खर्च कर सकती है, लेकिन वो इस परिवार में अपना पूरा सहयोग देती है। लेकिन तुमसे तो ये भी नहीं देखा जाता कि एक बेटा अपनी माँ पर कुछ खर्च कर दे। माफ़ करना बेटा, लेकिन आज मुझे खुद की परवरिश पर गर्व नहीं शर्म आ रही है। रेणु जी की बातों में निराशा झलक रही थी। रश्मि की आंखें शर्म से नीची हो गई थी। आज वो अपनी माँ से भी नजरें नहीं मिला पा रही थी। अपने कृत्य पर शर्मिंदा जब वो अपने ससुराल वापस आई तो उसने भी मन ही मन निश्चय किया कि हो सके तो अपनी भाभी की तरह वो भी अपने दिल को थोड़ा बड़ा रखेगी। आखिर परिवार का मतलब सिर्फ पति पत्नी और बच्चे ही नहीं होता। माता पिता भी परिवार का एक अहम हिस्सा हैं और उनका अपने बच्चों पर पूरा हक बनता है। आशा करती हूँ दोस्तों आपको हमारी कहानी ज़रूर अच्छी लगी होगी। धन्यवाद।